तो आज यह वीडियो होने वाले है फिल्मोरा 12 वार्सेस फिल्मोरा 13 क्या क्या चेंजेस हुए है वही मैं आप लोगों को बताने बाला हूँ मेरे कंप्यूटर स्क्रिन पर जाके उस बग तक आप लोग वीडियो को लाइक स्यार करके चैनल को सब्सक्राइब जोरूर चाल लेना चलिए अज का वीडियो स्टार्ट करते हैं अगर आपके पास फिल्मोरा 12 है आप लिगेली बाई किये हुए हो तब तो आप आसानी से उसे 13 में अपडेट कर सकते हो लेकिन अगर आपके पास फिल्मोरा 12 है आप लिगेली बाई नहीं किये हो किसी भी तरीके से इधर उधर से आप जुगार कर चुके हो तब तो आपको अपग्रेड नहीं मिलेंगे आप उसे फिल्मोरा 13 में अपडेट नहीं कर सकते ऐसे भी बहुत सारे लोग है जो लोग लिगेली फिल्मोरा 12 बाई कर चुके थे वो लोग रूपिया देखे क्यों दे रहे है मुझे पता नहीं मेरा तो नहीं लगा रूपिया देखे उसे फिल्मोरा 13 में कॉनवर्ट कर रहे है एक भाई के साथ रिसेंडली मेरे इंस्टाग्राम पर बात हुई उन्होंने बोला कि उन्होंने 2000 रूपिया पे की फिर से फिल्मोरा को क्यों मुझे पता नहीं तो मैं बता रहा हूँ आप मत कीजिए जो लोग किसी भी तरीके से जुगार करते हुए काम चला रहे थे वो लोग और जिन लोगों को रूपिया देना पड़ रहा है बोलो फिल्मोरा 12 को 13 में convert मत कीजिए अप्ग्रेड मत कीजिए फिल्मोरा 12 एक बहुती बढ़िया सब्ट्रेयर है 13 में ऐसा कुछ खास नहीं है कि आपको अप्ग्रेड करना ही पड़ेगा कुछ भी ऐसे खास नहीं है Filmora 12 बहुत ही upgraded software थे already उहाँ पर भी बहुत सारे AI features थे 13 में स्रेफ और स्रेफ कुछ AI features नए add कर दिया गया और कुछ features 12 में थे उसे थोड़ा बहुत और upgrade कर दिया गया और कुछ नहीं तो Filmora 13 पर ज्यादा तर जो नए features add हुए है जो नए AI tool Filmora ने डाले है वो आपको यहाँ पर ही दिख जाएंगे यह जो new यह सारे है लेकिन यहाँ पर कुछ चीजे ना पहले से 12 में था सब कुछ नए नहीं है जैसे के यह screen recorder पहले से Filmora 12 में था फिर से यहाँ पर new दिखा रहे है मतलब कुछ AI features यहाँ पर कुछ AI tool फिर से add कर दिये है और यहाँ पर देखिए यह AI text to video यह Filmora 12 में नहीं था यह आपको नए features मिलेंगे 13 में AI text based editing यह भी नए मिलेंगे यह Filmora 12 में नहीं था एक एक करके मैं बता रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा मतलब यह जो instant mood यह 12 में भ video editing 13 में नए add किया गया है AI copywriting यह भी 12 में था instant cutter 12 में था यह auto reframe यह भी 12 में था autobast scans 12 में था और obdar यह भी 12 में था 13 में add कर दिया गया लेकिन यहाँ पर भी कुछ improve किया गया है clear अभी नए project पर click करते हुए बाकी सारे चीज़ आब लोगों को समझा देते हैं सबसे पहले media media पर यह जो compound clip film और 12 में नहीं था यह आपको नए features मिलेंगे 13 में इसके उपर मेरा already tutorial video है वो आप जाके देख सकते हो next stock media देखिए यहाँ पर कुछ changes हो सकते है extra कुछ add हो सकते है लेकिन इससे हमें खास कुछ मदद नहीं मिलेंगे क्योंकि यहाँ पर इतने सारे यह footages है य यहाँ पर देखिए free का कोई भी option नहीं है solid color यहाँ पर यह आपको यह diamond को छोड़के बाकी सारे आप free में यूज कर सकते हो यह जो intro यहाँ पर भी आप diamond को छोड़के चीज यूज कर सकते हो यह filmora के खुद के है लेकिन बाकी जो अलग है अलग company का मतलब यह जो green skin है इसे आप use कर सकते हो लेकिन यह free है या फिर नहीं हमें भी पता नहीं आपको भी पता नहीं तो यह थोड़ा बहुत risk हो जाता है ओके और यह जो video footage है यह लगभग 12 में जो था 13 में वही है audio पर यहाँ पर एक नए features filmora 13 ने डाल दी ओ है AI music generator यह जो features 12 में नहीं था यहाँ पर 13 मे music generate कर सकते हो इसके उपर already मेरे tutorial video है अब जाके देख सकते हो और main जो है यहाँ पर आपको same favorite में जाएंगे my music यह 12 में भी था और 13 में भी है और यहाँ पर title में भी same 12 में था वही title यहाँ पर है मैंने चेक की यहाँ पर भी आप free कर लिजिए जो free version है उसे ही आप use कीजिए म पर भी same कुछ extra नए features add कर दिया गया कुछ extra transaction effect add कर दिया गया इससे कुछ खास फरक नहीं पड़ेंगे 12 और 13 में यहाँ पर भी same to same है कोई extra facilities आपको नहीं मिलेंगे effects पर same यहाँ पर भी आपको free करना है यह diamond आपको use नहीं करना है यहाँ पर भी 12 और 13 में कुछ खास फरक न साल दिया गया है वही Valentine's Day, Happy New Year और यहाँ पर template यहाँ पर भी same यह free है कि नहीं मुझे पता नहीं क्योंकि यहाँ पर free का कोई भी option नहीं है और यह भी लगबग Filmora 12 में जो था 13 में भी वही है अभी यहाँ पर और कुछ features नए add हुए है Filmora 13 में उसमें यहाँ पर यह एक नया features है जो 12 में नहीं था ओ है AI capillot editing नए जो AI features Kilmora 13 में add हुए है उसके उपर मैंने specific video upload कर चुका वो video आप देख सकते हो आज मैं स्रेफ compare कर रहा है यहाँ पर कोई भी एक video मैं import कर लेता हूं तो और अच्छे तरीके से अब लोग को समझा पाऊंगा तो इसे timeline पर add कर लेता यह जो features है उपर यह जो देख रहे हो यह same to same है जो facilities आपको 12 में मिलते थे 13 में भी मिलेंगे और यहाँ पर अगर right click करूँ तो यहाँ पर देखिए AI vocal removed यह जो features यह new है यह 12 में नहीं था 13 में add किया गया बाकि जो सारे चीज आपको same to same मिलेंगे AI audio stage यहाँ पर जो audio stage हम करत नहीं है और यहाँ पर color grading में अगर जाओं सब कुछ same ही है हाँ यहाँ पर जो keyframe panel यहाँ पर बहुत सारे नए चीज एड हुए है जो लोग pro तरीके से अपने वीडियो को edit करना चाहता है बहुत ही बढ़िया editing करना चाहता है premiere pro यह फिर divancy इस तरह के software पर वीडियो editing करता है professional तरीके से तो आपको यह keyframe में बहुत सारे नएने features एड हुए है filmora 13 में जो 12 में नहीं था speed, audio यह सारे तो मतलब अलग कुछ नहीं है जो 12 में आपको मिलेंगे same to same आपको 13 में भी मिलेंगे यह सारे features यहाँ पर जो देख रहे हो right side में यह भी same to same है वीडियो को export पर click करते हुए और कुछ चीज मैं आप लोगों को समझा देता हूँ यहाँ पर देखिए यह जो thumbnail AI के through आप यहाँ से thumbnail create कर सकते हो यह filmora 12 में था 13 में भी है यहाँ पर new दिखा रहा है लेकिन यह 12 में भी था इसके उपर मेरा specific tutorial है और जाके आप देख सकते हो और यहाँ पर export पर 12 और 13 में कुछ खास changes नहीं किया गया तो जिन लोगों के software पर कुछ problem है वो लोग upgrade नहीं कर पा रहे हो 12 से 13 में तो वो लोग upgrade मत करें 12 में ही 22 के काम कीजिए कोई भी problem नहीं कोई भी दिक्कत नहीं clear कुछ भी फरक नहीं है थोड़ा बहुत है वो अगर आपके पास नहीं है तो भी आपका काम चल जाएगा आप कोई भी ऐसे तो फिम का वीडियो एडिट नहीं कर रहे हो ना आपको YouTube वीडियो एडिट करना है या फिर फ्रीलांसिंग पर काम करना है Instagram Facebook के वीडियो एडिट कर रहे हो बहुत बढ़िया software है काम बन्याएंगे फिल्मोरा 12 में ही 13 में आप अपग्डेडी मत करें रूपिया देते हुए तो बिल्कुल भी नहीं ओके तो आज ये लिए इस वीडियो को यहीं परेंट करते हैं फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में ओके टाटा बाबाई जाए ही